Global iTi के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज जो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं वर्कशॉप कैलकुलेशन, ठीक है। अब आप लोग कहोगे वर्कशॉप कैलकुलेशन तो ऑलरेडी हो रखा है, क्योंकि आप लोग देखेंगे प्लेलिस्ट में तो इसके ढाई सौ क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। लेकिन मैं आज आप लोग करवाने वाला हूं जो आप लोग बार बार डिमांड करते रहते हो। जब एग्जाम नजदीक आएगा ना तो हर एक बच्चे का कमेंट यही आने लगता है कि सर मोस्ट वाला मोस्ट वाला बताइए, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसको बताइए। इसलिए हमने यहाँ पे नाम भी अलग रख दिया, बी बी आई क्यू, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यहाँ पे आपके जो टोटल ढाई सौ क्वेश्चन है आपके, आप जानते हो वर्कशॉप कैलकुलेशन में आने छह क्वेश्चन, लेकिन हमने सीरीज जो कराई है ढाई सौ क्वेश्चन कराई है। तो जो बच्चे मतलब थोड़े कम मेहनती टाइप के होते हैं ना, वो सोचते हैं कि यार चलो सिर्फ पास तो ही पास ही होना है ना, वो भी पर्टिकुलर वर्कशॉप कैलकुलेशन में पास नहीं होना है, सभी जानते हैं। तो सोचते हैं कि यार चलो इसका छह क्वेश्चन छोड़ दिया जाएगा, थ्योरी वगैरह पढ़ के काम चला लेते हैं। तो ये वीडियो उनके लिए जो आलसी है, ठीक है, कि जो लोग पूरा नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो टोटल क्वेश्चन आपके कितने यहाँ पे सत्रह, मतलब सोचिए अब आपको ढाई सौ नहीं पढ़ना, सिर्फ मैं आपको सत्रह क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। ये वो क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं। तो जो लोग सोच रहे थे कि यार नहीं पढ़ूंगा मैं वर्कशॉप कैलकुलेशन छोड़ दूंगा, वो लोग एक बार इस वीडियो को जरूर देख के जाए। सिर्फ एक वीडियो देखना है, क्या करना, एक वीडियो देखना है, सिर्फ सत्रह क्वेश्चन है, थोड़ा सा टाइम निकाल लीजिएगा, आपके लिए बेनिफिशियल होगा। बाकी जिन लोगों ने पहले के ढाई क्वेश्चन ढाई सौ क्वेश्चन सीरीज देख रखी है उनके लिए तो कोई दिक्कत नहीं, आप दोबारा से देख लीजिए, आपका रिवीजन हो जाएगा। इस बार मतलब इस क्वेश्चन को जो मैं करवाऊंगा, इन क्वेश्चनों को तो बस थोड़ा ज्यादा अच्छे से देख लीजिए। बाकी जो पीडीएफ है वो आपको कहां से मिलेगा, तो इस वेबसाइट पे मिलेगा, W W W dot global I T I dot O R G. हल्का सा मैं बता देता हूँ पीडीएफ कैसे डाउनलोड होगा। आप चले जाइए, कहाँ चले जाइए, यहाँ पे ब्राउजर में, ठीक है, अपने मोबाइल के ब्राउजर में, और यहाँ सर्च कीजिए Global iTi. सबसे पहले वेबसाइट मिलेगा आपको global I T I dot O R G के नाम से, इस पर क्लिक करना है आपको। इस टाइप से टैब ओपन हो जाएगा। ये सारे ऑप्शन आपके फोन में दिखाई नहीं देंगे, इसके लिए आपको राइट साइड कॉर्नर में तीन लाइनें बनी हुई वहां क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करेंगे, सारे ऑप्शन सामने होंगे। आईटीआई कोर्स होगा, आईटीआई कोर्स पर क्लिक करेंगे, वर्कशॉप कैलकुलेशन होगा, इस पर क्लिक करेंगे, नया टैब ओपन होगा, नीचे जाएंगे, दो option, workshop calculation second year और फर्स्ट ईयर। सेकंड ईयर पे क्लिक कर लीजिए, इस टाइप से टैब ओपन होगा, नीचे जाएंगे, देखिए यहाँ पे हमें दो ऑप्शन मिलेगा, workshop calculation fitter second year, workshop calculation electrician second year. हम फिटर वाले हैं, मैकेनिकल ग्रुप क्या है, तो उसके लिए हम लोग इस वाले को डाउनलोड करेंगे। सुपर सेवेंटी क्वेश्चन के नाम से यहाँ पे पीडीएफ पड़ी हुई है, इसको क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर देखिए मैंने बताया भी था कि यह जो है किसके लिए, मैकेनिकल ग्रुप के लिए। मैकेनिकल ग्रुप मतलब fitter, turner, machinist, machinist grinder, जो इस टाइप की ट्रेडें हैं आपकी आर एस सी वगैरह, ये सब मैकेनिकल ग्रुप में आती हैं, ठीक है। तो ये उनके लिए है। इलेक्ट्रिकल का मैंने अलग करा रखा है, इलेक्ट्रिशियन वाले मत कहें कि नहीं सर कहाँ पे, आपका भी हो रखा है, आप लोग भी अपना चेक कर लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, what are the various stage of heat treatment. Heat treatment का अलग अलग चरण कौन सा है यह पूछ रहा है ना। उष्मा उपचार के विभिन्न चरण के। उष्मा उपचार क्या होता है, हीट ट्रीटमेंट, उष्मा के द्वारा ट्रीटमेंट करना। जैसे आदमी होता है, जब आदमी बीमार होता है तो मेडिकल ट्रीटमेंट होता है उनका, दवाओं के द्वारा होता है। आप आप दवा खाते हो और आपका ट्रीटमेंट होता है। जब लोहा बीमार हो जाए, मतलब आप फिटर वाले हो तो आपके मेटल रहेगा, जब लोहा बीमार होता है तो उसको कैसे सही करते हैं हम लोग, उष्मा के द्वारा। उष्मा उष्मा सॉरी उष्मा उपचार, हीट ट्रीटमेंट मतलब उस मेटल को गर्म करके उसके आंतरिक गुणों में परिवर्तन किया जाता है। किसी भी मेटल को गर्म और ठंडा करके, उनके ठंडा करने के हिसाब से किसी को तेजी से ठंडा कर दिया, किसी को धीरे धीरे ठंडा कर दिया, तो उस हिसाब से उनके आंतरिक गुणों में परिवर्तन किया जाता है, वही हमारा हीट ट्रीटमेंट कहलाता है। तो हीट ट्रीटमेंट का प्रोसेस क्या होता है, चरण क्या होता है, पूछ रहा है कि क्रम वाइज, मतलब कि सबसे पहले क्या करेंगे, उसके बाद अगला स्टेप क्या होगा, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, ये चीज पूछना चाह रहा है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन कई सारे आपको दिख रहे होंगे, मैं आपको सही वाला आंसर बताता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये सारी चीजें मैंने डिटेल में आपको पहले ही करा रखी है, वहां पे देख सकते हैं। जो ऑप्शन सी है हीटिंग, सोकिंग और क्वेंचिंग। थोड़ा सा मैं बता देता हूं आपको यहाँ पे क्लियर क्लियर करने के लिए कि जो हीटिंग का मतलब है कि सबसे पहला प्रोसेस हीट ट्रीटमेंट में क्या होगा कि हम उसे गर्म करेंगे, हीट करेंगे। दूसरा सोकिंग, सोकिंग का मतलब है जैसे मान लीजिए कोई मेटल मोटा है, कोई मेटल क्या है, मोटा है, यहाँ पर मान लीजिए टिफिन टाइप का है, इसको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ दिख रहा होगा आपको। अब इतना मोटा मेटल है, अगर आप मान लीजिए इसको नीचे से गर्म कर रहे हैं या चारों तरफ से भी गर्म कर रहे हैं, तो अगर इसका ऊपरी सतह तो जल्दी गर्म हो जाएगा ना, पर इसके सेंटर में बीच में जो मोटाई तक होगा तो क्या वहां तक बाहर वाला टेम्परेचर पहले गर्म होगा, ज्यादा गर्म होगा, तो वो धीरे धीरे अंदर को होगा ना। ऐसा तो नहीं जितना बाहर आंच दे रहे हैं तो जहां पे हीट मिलेगी यहाँ ज्यादा गर्म होगा, पर अंदर वह गर्मी धीरे धीरे पहुंचेगी। मान लीजिए यहाँ पे अभी गर्म हो गया तो पांच मिनट बाद अंदर वाला भी हिस्सा उतना ही गर्म होगा जितना बाहर था, क्योंकि हीट धीरे धीरे ट्रांसफर होगी ना। तो चारों तरफ से आग रखेंगे तभी जो बीच में हिस्सा रह जाएगा वह पूरा वहां तक हीट एक ही बार में नहीं पहुंच पाएगी, तो उसी को सोकिंग टाइम बोलते हैं। मतलब पहले हीट करेंगे, मान लीजिए हमें मेटल को सौ डिग्री सेल्सियस गर्म करना था, कितना, सौ डिग्री सेल्सियस। मेटल हमारा क्या था, मोटा था, जैसा कि मैंने दिखाया, हालांकि ये मेटल नहीं है प्लास्टिक है, तो मोटा था। तो जब इसे सौ डिग्री सेल्सियस हमें करना है, तो जब आप सौ डिग्री सेल्सियस, जब ये पहली बार सौ डिग्री सेल्सियस पे पहुंचेगा तो आप देखोगे बाहर सौ डिग्री सेल्सियस पर अंदर बीच में जो उसका मोटाई वाला भाग है तो वहां क्या रहेगा, हो सकता है वो पंचानवे हो, छियानवे हो, अंठानवे हो, सौ नहीं रहेगा। तो हम लोग थोड़ी देर वहां पे रुकेंगे, जब चार पांच मिनट दस मिनट वहां पे रुकेंगे तो वह क्या क्या होगा कि वह उस हीट को सोखेगा। सोकिंग का मतलब सोखना समझ लीजिए, सोकिंग का मतलब सोखना समझ लीजिए। तो यह क्या करेगा, हीट को अंदर सोखेगा, मतलब एब्जॉर्ब करेगा, तो वही सोकिंग टाइम कहलाता है कि हम लोग पांच दस मिनट रुके ताकि इस मेटल का अंदर बाहर पूरा टेम्परेचर एक समान हो सके, उसी को सोकिंग बोलते हैं। सोकिंग के बाद क्वेंचिंग, क्वेंचिंग का मतलब ठंडा करने से, कि किसी क्वेंचिंग टैंक भी बोलते हैं। जब हम लोग स्टार्टिंग में यहाँ पे हमारा आईटीआई कॉलेज खुल रहा था ना, तो यह हमारे मतलब टूल वाले लिस्ट में था कि जैसे एक आपको लिस्ट मिलती है कि अगर आप आईटीआई कॉलेज मतलब खोल रहे हैं तो वर्कशॉप में क्या क्या चीजें उपस्थित होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, तो उसमें लिखा हुआ था क्वेंचिंग टैंक। मैं बड़ा परेशान था कि यार क्वेंचिंग टैंक क्या चीज है, ठीक है। तो बाद में पता चला क्वेंचिंग टैंक कुछ अलग नहीं है, बस एक टैंक कोई भी मतलब टैंक टाइप का बनवा दीजिए और उसमें पानी रहे, व्यवस्था रहे ठंडा करने का, उसी को क्वेंचिंग टैंक कहते हैं। तो यह बस नाम खतरनाक है, काम बिल्कुल नॉर्मल है। इसका क्वेंचिंग का मतलब हो गया कि मेटल को पानी वगैरह डाल करके ठंडा कीजिए। तो ये तीन हो गया ना। सबसे पहले मेटल को गर्म करेंगे, फिर थोड़ी देर वहां पे रुकेंगे ताकि पूरे मेटल का एक ताप क्या हो, एक समान हो सके, उसे सोकिंग बोलेंगे।
और जब उसे ठंडा कर देंगे तो उसको क्वेंचिंग बोलेंगे। तो ये तो हीट ट्रीटमेंट होता है कि उसे गर्म करना फिर ठंडा करना। तो हमने पहले गर्म किया, फिर थोड़ी देर रुके ताकि पूरा टेम्परेचर समान हो सके, फिर उसे ठंडा कर दिया। यही प्रोसेस होगा। ऐसा थोड़ी पहले ठंडा करके गर्म करोगे, नहीं, पहले गर्म करेंगे फिर थोड़ी देर रुकेंगे तो उसे सोकिंग बोलेंगे, फिर ठंडा करेंगे तो उसे क्वेंचिंग बोलेंगे। तो ये स्टेप होते हैं। तो ये सीरियल हो गया, इसका स्टेप हो गया। अब अगर प्रोसेस आप जानते रहेंगे तो आप भूलेंगे नहीं, रटते तो भूल जाते हैं। अब आप जानते हो कि पहले हमें गर्म करना, फिर थोड़ी देर रुकना है ताकि ताप समान हो जाए पूरे मेटल का एक साथ, फिर ठंडा करना है। लंबाई में परिवर्तन को किस संकेत से दर्शाया जाता है? देखिए लंबाई में परिवर्तन का मतलब है, बात कर रहा है स्ट्रेन का, स्ट्रेन की किसकी बात कर रहा है? स्ट्रेन। स्ट्रेन का मतलब होता है विकृति। क्या मतलब होता है? विकृति। विकृति क्या होती है? विकृति होती है डायमेंशन में परिवर्तन, change in dimension, change in dimension. ये क्वेश्चन देख लीजिए, इससे रिलेटेड क्वेश्चन अभी आगे का और मिलेगा, अपान ओरिजिनल डायमेंशन। ठीक है, मतलब डायमेंशन में क्या परिवर्तन आया और पहले क्या डायमेंशन थी, मतलब प्रारंभिक डायमेंशन जो उसकी वास्तविक माप थी, बाद में डायमेंशन में जो परिवर्तन आ गया, जो माप में परिवर्तन आ गया, इन्हीं दोनों का जो अनुपात होता है वह होता है विकृति। ठीक है, और अगर ये लंबाई में बात किया जाए, जैसे ये तो डायमेंशन की बात हो गई, अगर लंबाई की बात हो गई तो यहाँ पे क्या आप बोलेंगे, लंबाई में परिवर्तन, डायमेंशन की जगह क्या हो जाएगा, लंबाई हो जाएगा, लंबाई, सॉरी यहाँ पे होगा ना, लंबाई में परिवर्तन बटे प्रारंभिक लंबाई, मतलब जो उसकी वास्तविक लंबाई थी, प्रारंभिक लंबाई, ये होता है। तो प्रारंभिक लंबाई जो वास्तविक लंबाई होती है उसको हम लोग एल से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? एल से। और जो लंबाई में परिवर्तन होता है उसे किससे डिनोट करते हैं? तो डेल्टा एल से। कितना परिवर्तन हुआ तो डी एल या डेल्टा एल बोलते हैं, इससे डिनोट किया जाता है। ठीक है, इनका मात्रक कई बार पूछ लेता है, तो हम लोग जानते हैं कि देखिए लंबाई में परिवर्तन, मान लीजिए कोई वस्तु है, यहाँ पे वस्तु ऐसे है, यहाँ पे हुक टाइप का बना हुआ है, तो इसकी लंबाई है। अब हम यहाँ क्या करें, हुक में कोई वजन टांग दे, जब कोई वजन टांग देंगे यहाँ पे तो क्या होगा, इसकी लंबाई खींच करके बढ़ जाएगी, यहाँ तक आ जाएगी। पहले लंबाई यहाँ तक थी, जब हमने वजन टांगा तो इसकी लंबाई खींच करके यहाँ तक बढ़ गई। पहले वजन कितना था, पहले वजन मान लेते हैं हम लोग दस सेंटीमीटर था, कितना था, दस सेंटीमीटर। वजन टांगने के बाद यह बारह सेंटीमीटर का हो गया पूरा, कहां से कहां तक, यहां से यहां तक, ये टोटल कितना हो गया, बारह सेंटीमीटर हुआ। तो परिवर्तन कितना हुआ, पहले दस था अब टोटल बारह हो गया, मतलब दो सेंटीमीटर बढ़ गया। कितना परिवर्तन हुआ, दो सेंटीमीटर का। तो यही होता है कि लंबाई में परिवर्तन कितना हुआ, तो हम देख रहे हैं लंबाई में परिवर्तन दो सेंटीमीटर हो गया बटे प्रारंभिक लंबाई पहले दस सेंटीमीटर का था। तो इस तरह से इनका अनुपात निकलता है स्ट्रेन का, विकृति का। तो अब यहाँ पे देख रहे हैं दस सेंटीमीटर था, मात्रक कई बार पूछ लेता है विकृति का मात्रक क्या होता है, स्ट्रेन का मात्रक क्या होता है। तो हम देख रहे हैं ऊपर भी लंबाई नीचे भी लंबाई, दोनों का मात्रक भी सेम, सेंटीमीटर सेंटीमीटर, दोनों कट जाएगा बटा दो बटे दस। इसका मतलब आप कह सकते हो कि यार इसमें तो मात्रक ही नहीं है क्योंकि दोनों मात्रक कट जा रहे हैं। तो विकृति ऐसा हमारा फार्मूला है, जो विकृति ऐसी चीज है जिसमें मात्रक नहीं होता, जिसमें कोई यूनिट नहीं होता, कोई मात्रक नहीं होता इसका। ये याद रखिएगा, आगे इस टाइप का क्वेश्चन आएगा। पूछ रहा है कि लंबाई में परिवर्तन को, तो लंबाई में परिवर्तन को हम लोग डेल्टा एल से दिखाते हैं। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, डेल्टा एल।
अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है कि अनुमान की लागत कौन तैयार करता है ना, who prepare the cost of estimation. किसी चीज का एस्टिमेट तैयार करना, कोई काम करना है तो आप लोग पहले अंदाजा लगाते हो ना कि मुझे इतने रुपए की जरूरत पड़ेगी, ये सामान लेना पड़ेगा, इसके लिए ये सामान लेना पड़ेगा, ये सामान की जरूरत पड़ेगी, तो टोटल एस्टिमेट कितना है, अच्छा इतने एस्टिमेट की जरूरत है तो उतना पैसा मेरे पास है कि नहीं, तब तो आप कुछ काम करोगे। ऐसा थोड़े आप दुकान पे पहुंच गए सामान लेने के लिए, घर से भेज दिया किसी ने, आपकी जेब में सौ रुपए है और आप वहां पे पहुंच के जाके पांच किलो आलू, दस किलो करेला, ये सब सारी चीजें खरीद रहे हो, बाद में पता चला आपके पैसा ही नहीं। जैसे आपको सामान लाना आता है तो घर पे क्या लिस्ट जब मिलती है तो अंदाजा लगाते हैं ना कि अरे इतने का मिलेगा, इतने का मिलेगा, इतने का, मतलब लगभग इतना एस्टिमेट हो रहा है, पांच सौ का एस्टिमेट बन रहा है तो मेरे पास कम से कम छह सौ सात सौ होना चाहिए ताकि पैसे कम ना पड़े, क्योंकि भाई रेट में थोड़ा बहुत परिवर्तन भी हो सकता है। तो वही ये एस्टिमेट की लागत तो कौन लगाता है, एस्टिमेट की लागत पूछ रहा है कि मतलब अनुमान की लागत या एस्टिमेशन कौन तैयार करता है, तो उसे कौन, एस्टिमेटर, उसी से रिलेटेड है ना। एस्टिमेशन कौन करेगा, एस्टिमेटर करेगा। भाई अनुमान कौन लगाएगा, अनुमानक जो होगा, जो एस्टिमेटर होगा, जो एस्टिमेट तैयार करता है वही ना अनुमान लगाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा, एस्टिमेटर जो है वो आपका एस्टिमेट तैयार करेगा कि इसमें कितना सामान लगने वाला है, कितने पैसे खर्च होने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है। तो बिल्कुल आसान है, इसमें कुछ पूछना नहीं है भाई, सब लोग पढ़ते आ रहे होंगे। वृत्त का क्षेत्रफल pi r square, option B आपका सही हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. अगला क्वेश्चन है मशीन इंजीनियर द्वारा किस हैंडबुक का उल्लेख किया गया। देखिए यहाँ पे हैंडबुक का नाम लिया है ना, इससे भी देखिए क्वेश्चन आता है कई बार। देखिए हैंडबुक को पूछ लेता है, हैंडबुक का एक और नाम से हम लोग जानते हैं, पॉकेट रेफरेंस। किस नाम से जानते हैं, पॉकेट रेफरेंस, ठीक है, पॉकेट रेफरेंस हैंडबुक को जानते हैं, इसलिए कहते हैं पॉकेट रेफरेंस मतलब जिसे हम पॉकेट में भी रख सके। हैंडबुक मतलब जिसको हम लोग हाथ के द्वारा जिस बुक को तैयार करते हैं। कहने का मतलब जैसे आप पे आप भी करते होंगे ना I T वगैरह में, आप पढ़ाई कर रहे हो, अपना थ्योरी पढ़ रहे हो, तो थ्योरी क्या इतनी मोटी बुक होती है, तो हम लोग क्या करते हैं उस मोटी सी बुक में से उसमें मेन मेन पॉइंट को छाट करके छोटी सी बुक में लिख लेते हैं। तो उस जो मोटी सी बुक को हमने छोटी सी बुक में बना लिया, वही हमारा क्या होता है, हैंडबुक होता है। तो उसको पॉकेट रेफरेंस भी कह सकते हैं कि हम पॉकेट में रख लेते हैं। तो ये तो हमारी बात होगी जो हम करते हैं, बट यहाँ क्या होगा, इंजीनियरिंग में बात की जाए तो हम मशीनों के लिए किसी मशीन के मतलब शॉर्ट इंफॉर्मेशन इसमें दिया होता है, किसी मशीन के बारे में, किसी मशीन को ऑपरेट करने के लिए उसमें शॉर्ट इंफॉर्मेशन लिखी जाती है, उसी को हैंडबुक कहते हैं, ठीक है। तो अलग अलग टाइप का होता है। जैसे यहाँ पे है किसका, मशीन इंजीनियर की बात कर रहा है, जब मशीन इंजीनियर की बात आएगी तो उसके लिए जो हैंडबुक यूज की जाती है उसको मार्क स्टैंडर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मार्क स्टैंडर्ड। और अगर यही बात करता है इंजीनियरिंग के लिए कौन सी हैंडबुक आती है कि जो इंजीनियरिंग के लिए यूज की जाती है, इंजीनियरिंग, ठीक है, स्पेलिंग गलत हो रहा है यहाँ पे। फिर इंजीनियरिंग के लिए जो हैंडबुक यूज की जाती है उसको किस नाम से जानते हैं, तो होती है पेरिस क्यूरिकल, जो ऑप्शन नहीं है। किसके लिए, जब सिर्फ इंजीनियरिंग कहेगा, मशीन इंजीनियर कहेगा तो मार्क स्टैंडर्ड। मशीन यहाँ देखते हैं ना, मशीन और मशीन मार्क, याद रखना, मशीन इंजीनियर मतलब मार्क स्टैंडर्ड। फिर आता है सी आर सी मशीन, तो सॉरी सी आर सी मशीन नहीं, सी आर सी हैंडबुक। तो सी आर सी हैंडबुक क्या होता है, जब फिजिक्स और केमिस्ट्री को जिसमें नोट किया जाए, जहां फिजिक्स एंड केमिस्ट्री से रिलेटेड बात हो तो उसको हम लोग सी आर सी हैंडबुक में नोट करते हैं।
ठीक है। लास्ट है ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी। जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है आपका, देखिए ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी क्या है, तो यह बनाया गया था आपका किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी हम कहाँ यूज कर सकते हैं, मतलब आप एनी बुक, मतलब किसी भी बुक के लिए आप इसको यूज कर सकते हो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी को। वो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड हो सकता है, जैसे आप लोग इंग्लिश वाला देखते होंगे ना, इंग्लिश की आती है Oxford English dictionary, Oxford English dictionary, तो ऑक्सफोर्ड हिंदी डिक्शनरी भी हो सकती है। मतलब किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड जो डिक्शनरी आती है उसको ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी कहते हैं, ठीक है। या फिर ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी आपका किसी मशीन के ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड हो सकता है, क्या हो सकता है, किसी मशीन के ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड भी हो सकता है, तो उसको भी हम लोग ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में रखेंगे। तो इस टाइप की जो चीजें होंगी वो इसमें आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। इंजीनियरिंग कार्यों में पॉकेट रेफरेंस का दूसरा नाम शब्द क्या है? देखिए अभी मैंने बताया कि जो हमारी हैंडबुक थी हम लोग उसको पॉकेट रेफरेंस के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ ऑप्शन देखिए, ऑप्शन बी है हैंडबुक, इसी को तो पॉकेट रेफरेंस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस ज्यामितीय आकृति का गुरुत्व केंद्र इसके आधार से इसकी ऊंचाई का एक बटे तीन है। आधार से इसकी ऊंचाई का बेस से, मतलब जो हमारा त्रिभुज होता है ना, त्रिभुज की जो गुरुत्व केंद्र होता है, यहाँ पे इंग्लिश देखेंगे ग्रेविटी, ठीक है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा यहाँ पे, its basis of height, centre of gravity. तो जो त्रिभुज का सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है ना, इसकी बेस से मान लीजिए इसकी ऊंचाई कितना है, इसकी पूरी ऊंचाई त्रिभुज की कितनी है, एच है, तो ग्रेविटी जो होगा एच अपान थ्री, मान लीजिए यहाँ पे ग्रेविटी आएगा इसका, तो कितनी दूरी होगा बेस से, बेस से एच अपान थ्री होगा, मतलब एक बटे तीन ऊंचाई का, ऊंचाई का एक बटे तीन कहिए या एच अपान थ्री कहिए, दोनों एक ही बात है। तो यहाँ पे वही लिखा है कि ऊंचाई का एक बटे तीन बाई ऊंचाई का एक बटे तीन इंटू एच, ऊंचाई का एक बटे तीन कहिए या एच अपान थ्री कहिए, दोनों एक ही बात है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा, सी सही हो जाएगा कि एच अपान थ्री त्रिभुज वाले का होता है। जबकि वहीं पे शंकु की बात की जाए, शंकु कैसे होता है, इस टाइप से बना होता है, ये हमारा क्या हो गया, शंकु हो गया। तो शंकु का जो होता है ना, तो वह इसके बेस से कितनी दूरी पे होता है, तो एच अपान फोर दूरी पे। मान लीजिए इसका शंकु का टोटल ऊंचाई कितना है, शंकु की टोटल ऊंचाई एच है, तो इसका जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा तो वो बेस से कितनी दूरी पे होगा, तो यह होगा एच अपान फोर, या फिर कह लीजिए ऊंचाई का एक बटे चार, ऊंचाई का एक बटे चार कहिए, एच अपान फोर कहिए। किसका होता है, शंकु का होता है। और त्रिभुज का पूछेगा तो एच अपान थ्री। ऐसे याद रख सकते हैं कि भाई त्रिभुज में तीन भुजा एच अपान थ्री, इसको याद रखिए। इसमें देखिए एक दो तीन चार चीजें दिख रही थी, एच अपान फोर, ऐसे सात ट्रिक याद रख सकते हैं, बस उसके लिए मैं बता रहा। बाकी स्क्वायर वाले में क्या होता है, देखिए स्क्वायर हो या आयत हो, दोनों में क्या होता है, जो स्क्वायर होता है हमारे पास या हमारे पास जो आयत होता है, दोनों के जो विकर्ण एक दूसरे को जहां पे काटते हैं, दोनों के, चाहे आयत हो चाहे वर्ग हो, आयत हो या वर्ग हो, दोनों के जो विकर्ण एक दूसरे को जिस पॉइंट पर प्रतिच्छेद करते हैं, काटते हैं, जहां मिलते हैं, वही उनका सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है। ठीक, अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है टेम्परिंग प्रक्रिया करते समय एक धातु के टुकड़े को ढाई सौ डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है, उस धातु के टुकड़े का रंग क्या होगा। टेम्पर कब करते हैं, जब किसी मटेरियल, जब किसी भी मेटल को हार्ड किया जाता है, तो जब हार्ड करते हैं तो उसे गर्म करते हैं, ठंडा करते हैं, जो मैंने बताया था। तो हार्ड करने का मतलब है कि उसमें कार्बन की मात्रा बढ़ती है। मेटल जितना ज्यादा हार्ड होगा उसमें कार्बन की मात्रा उतनी ज्यादा होगी, या दूसरे शब्दों में बोले कार्बन की मात्रा जितनी ज्यादा मेटल उतना ज्यादा हार्ड होता है हमारा, ठीक है। ये चीज क्लियर हुआ। तो जब कार्बन की मात्रा ज्यादा होती है तब तो मेटल हार्ड होता है, लेकिन कार्बन ज्यादा होने से उसमें ब्रिटलनेस का गुण आ जाता है, भंगुरता का गुण आ जाता है। तो उस ब्रिटलनेस को कम करने के लिए जिससे कि हम उस टूल को यूज कर पाए, नहीं तो जैसे ही ब्रिटलनेस का गुण आ जाने का मतलब है कि वो हार्ड तो हो गया, लेकिन जब हम उस मेटल पे चोट लगाएंगे ना तो टुकड़ों टुकड़ों में बिखर जाएगा। तो उस जो एक्स्ट्रा ब्रिटलनेस आ गई है जिससे हम उस मेटल को हार्ड करने के बाद भी यूज नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए क्या किया जाता है कि उस मेटल को हार्ड करने के बाद उस पर टेम्परिंग प्रक्रिया की जाती है। तो ये पूछ रहा है कि जब किसी मेटल का हम टेम्परिंग करते हैं तो कम टेम्परेचर पे चार सौ डिग्री सेल्सियस तक या उसके नीचे ही टेम्परिंग की जाती है। तो जब उसको टेम्परिंग करने के लिए मेटल को गर्म करते हैं तो पूछा कि जब उस मेटल को ढाई सौ डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हुए पहुंच जाएंगे तो उस समय उसका कलर कैसा होगा, तो उस समय उस मेटल का कलर ब्राउन कलर का होगा। किस पे? ढाई सौ डिग्री सेल्सियस पे। ब्लू कब होगा? नीला तब दिखेगा जब वो तीन सौ डिग्री सेल्सियस पे पहुंच जाएगा, ठीक है। बैगनी कब दिखेगा? जब वो दो सौ सत्तर डिग्री सेल्सियस पे पहुंच जाएगा। यह देखिए पीला, ठीक है, ये तो आप पाले स्ट्रे जो भी है इसको तो आप पढ़ लेंगे, इंग्लिश में आप लोग काफी तेज है, पाले स्ट्रे लिख देता है इस तरह से, तो इसको आप लोग अपना पढ़ लेना, ठीक है। जिसको हल्का पीला कहते हैं, पीला नहीं कहते हैं, क्या कहते हैं? हल्का पीला बोलते हैं, या फिर भूसे के समान पीला बोला जाता है। भूसा जानते होंगे आप लोग, जब भाई गेहूं गेहूं वगैरह कटाई होती है तो उसके द्वारा जो भूसा निकलता है, या फिर धान के द्वारा जो पुआल निकलता है, तो भूसे या पुआल का जो कलर होता है हल्का पीला होता है, तो वही हल्का पीला को ही या आपका ले स्ट्रॉ बोलते हैं, ठीक है। तो इसको कब, इस पे कलर कितना रहेगा, तो यह तब होगा जब दो सौ तीस डिग्री सेल्सियस पर रहेगा, ठीक है। तो इनको नोट करके ध्यान रखिएगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। मशीनों भागों में घर्षण को कम करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? देखिए जब कोई मशीन होती है, जब मशीन हमारी चलती है तो उन मशीनों के पार्ट्स आपस में क्या करते हैं, जहां पे टच करते हैं तो आपस में फ्रिक्शन करते हैं। जब फ्रिक्शन करते हैं, जब पार्ट आपस में फ्रिक्शन करेगा, घिसेगा, तो वहां पे क्या होगा, जो हमारी मशीन को पावर दे रहे है वो फालतू में खर्च होगी ना, वहां फ्रिक्शन में ज्यादा पावर लगेगा, फ्रिक्शन में खर्च होगा। दूसरी चीजें भी होगा, जब पार्ट आपस में फ्रिक्शन करेंगे, घर्षण करेंगे, मतलब घिसेंगे, जब घिसेंगे आपस में ज्यादा टकराव खाएंगे तो उससे पार्ट भी जल्दी घिस जाएगा और पार्ट में टूट फूट आएगा, जिससे हमें हमारी मशीनें फिर दोबारा पार्ट्स बदलना पड़ेगा और हमें जो प्रोडक्ट बना रहे हैं उसके लिए महंगा पड़ेगा, ठीक है। तो उन्हीं टूट फूट को कम करने के लिए मशीनों के भागों में घर्षण कम हो, घर्षण को कम करेंगे तो टूट फूट कम होगा, मशीन की लाइफ बढ़ जाएगी, हमारा प्रॉफिट बढ़ जाएगा। तो उन्हीं टूट फूट को कम करने के लिए, मशीनों की लाइफ बढ़ाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, घर्षण को कम करते हैं। और घर्षण कम कैसे होता है? लुब्रिकेशन के द्वारा। लुब्रिकेंट, लुब्रिकेंट का मतलब स्नेहक, जैसा कि मोबिल ऑयल, ग्रीस, ये सब आपके स्नेहक के रूप में आ जाएंगे। अगला है पुस्तिका का नाम क्या है जिसमें विभिन्न दरों का संकेत दिया जाता है, कि कौन सी पुस्तिका है जिसमें विभिन्न रेट्स अलग अलग, या इंग्लिश में कहेंगे ना various term are indicated, rates of various, मतलब विभिन्न प्रकार के रेट दर्शाए जाते हैं। देखिए देखिए प्राइस बैंक ऐसा कुछ नहीं होता, प्राइस बंच नहीं होता, यहाँ पे दो चीजें काम की, प्राइस टैग और प्राइस कैटलॉग, इन दोनों को हम लोग समझेंगे। प्राइस टैग क्या होता है? प्राइस टैग का मतलब है कि किसी सामान के लिए पर्टिकुलर टैग लगा होता है। जैसे आप लोग किसी मॉल में चले जाइए, कपड़ा लेने चले जाइए, तो आप देखेंगे वहां पे शर्ट होती है, टी शर्ट होती है, पैंट होता है, शर्ट भी अलग अलग टाइप की होती है। तो हर एक शर्ट के साथ उसका टैग लगा होता है। हम उस टैग पे पढ़ते हैं कि भाई इसका रेट कितना है। अरे यार ये तो साला ढाई हजार का इस पे दिखा रहा है, तो ये तो यार हमारे रेंज का नहीं है। इस पे ये तो दो हजार का दिखा रहा है, यह भी हमारे रेंज का नहीं है। पंद्रह सौ वाला चलो ये थोड़ा ठीक लग रहा है, तो हम धीरे से ले लेते हैं। तो क्या करते हैं, हम प्राइस टैग को पढ़ करके हम समझ जाते हैं कि कौन सी टैग हमारे सॉरी कौन सी शर्ट लेनी है, कौन सी नहीं लेनी है, किसी से पूछना नहीं पड़ता है, ठीक है। तो वही प्राइस टैग होता है, मतलब किसी पर्टिकुलर हर एक सामान पे आप किसी मतलब इलेक्ट्रॉनिक वाले शोरूम में चले जाए तो वहां देखेंगे फ्रिज वगैरह के साथ, कूलर के साथ, वहां पे बाकी वॉशिंग मशीन जो भी चीजें, तो हर एक चीज के साथ आपके प्राइस टैग लगा दिया जाता है, जिससे ग्राहक खुद देख करके समझ जाए कि इसका मूल्य कितना है, उसको पूछना ना पड़े। तो उसी को प्राइस टैग कहते हैं कि हर एक पर्टिकुलर सामान के साथ लगा देना। और प्राइस कैटलॉग क्या होता है, या मूल्य सूची होती है। नाम से लग रहा सूची, मतलब एक सूची तैयार की जाएगी। तो यहाँ पे उसको देखने के लिए हमें मतलब मशीनों के पास नहीं घूमना पड़ेगा, एक लिस्ट तैयार की जाती है जिसमें लिखा होता है कि वॉशिंग मशीन का ये रेट है, आपका फ्रिज का ये रेट है, टीवी का ये रेट है, कूलर का ये रेट है। तो सबका रेट एक सूची तैयार कर दी जाती है, एक रेट तैयार कर दिया जाता है। किस पे? एक कागज पे, एक जगह हमारी एक लिस्ट तैयार की जाती है, तो उसी को प्राइस कैटलॉग बोलते हैं, जिसमें अलग अलग दर, अलग अलग रेट्स इंगित किए जाते हैं, प्रदर्शित किए जाते हैं। तो ये पूछा भी था कि जिसमें विभिन्न दर को संकेत दिया जाता है, मतलब अलग अलग रेट कहाँ अलग अलग रेट दर्शाए जाते हैं, सूची में दर्शाए जाते हैं, प्राइस कैटलॉग पर दर्शाए जाते हैं। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, कौन सी लाइन को जीवा या जिया। देखिए जिया नहीं मतलब है जीवा होना चाहिए, लेकिन जो आपका एग्जाम आया, में आया था क्वेश्चन ना, तो वहां पे जीवा नहीं लिखा हुआ था, जीवा की जगह जिया हिंदी में लिख दिया था। इसीलिए इंग्लिश जानना ज्यादा जरूरी। देखिए चौट लिखा हुआ है ना, तो इंग्लिश ठीक है, इंग्लिश जानना ज्यादा जरूरी है क्योंकि इंग्लिश में दिक्कत नहीं आएगी, पर हिंदी ट्रांसलेट करने में एग्जाम में गड़बड़ हो जाता है। तो देखिए इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब जीवा होता है, लेकिन जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन को इन्होंने कन्वर्ट किया तो क्या लिख दिया, कौन सी लाइन को जिया कहा जाता है, या जिया तो होता ही नहीं है कुछ, साइन को जिया कहते हैं, ठीक है। तो अब इसमें कहां से साइन दिखेंगे, तो ये गलत ट्रांसलेट कर दिया था, तो इसलिए मैंने गलत वाला भी लिया हुआ है, जिससे कि अगर आपके एग्जाम में दोबारा से ऐसी गलती हो कि वो जीवा को जिया लिख दे तो आप समझ जाओ कि एक बार इंग्लिश वाला हमें देखना पड़ेगा, इंग्लिश में जरूर जीवा लिखा होगा, ठीक है। तो ये आपके ये ऐसा होता नहीं है, पर एग्जाम में यह जिया लिखा हुआ था, जीवा नहीं लिखा था, क्या लिख दिया था वो जीवा की जगह पर जिया लिख दिया था, इसीलिए मैंने इसको लिया हुआ था ताकि अगर दोबारा ट्रांसलेशन में कुछ गड़बड़ हो तो आप पकड़ लो उस चीज को। यह फिगर है, देखिए कह रहा है कि ईडी, ईडी क्या है, देखिए ई और डी, तो ई और डी तो आपका चाप है एक ना, एक आर्क है, ये जीवा तो है नहीं, यह क्या है आपका आर्क है। ए बी, ए बी देख लेते हैं, देखिए ए से बी तक, मतलब जब वृत्त पे वृत्त पे क्या होता है, एक से दूसरे पॉइंट पे मिलाया जाता है परिधि को, और वह क्या हो, वह सेंटर पे ना हो, क्योंकि सेंटर पर रहेगा तो हमारा क्या बन जाएगा, त्रिज्या या व्यास बनेगा ना। एक पॉइंट से दूसरे तक जाएंगे तो व्यास बन जाएगा, अगर सेंटर पर जाएंगे, इधर भी जाएंगे तो व्यास बन जाएगा। लेकिन सेंटर को छोड़ करके अगर हम वृत्त पे जो है सीधा हम जो है परिधि पर एक पॉइंट को दूसरे पॉइंट से मिलाते हैं तो वही हमारी क्या होती है, जीवा होती है। तो जो ए बी होगा यही हमारा क्या हो गया, जीवा हो गया। जबकि ओडी की बात करें, ओडी तो ये हमारा क्या है, त्रिज्या है, यहाँ त्रिज्या है, यहाँ त्रिज्या है, यहाँ त्रिज्या है, सब क्या है, त्रिज्या है। ओई ओई भी हमारा क्या है, त्रिज्या, यह भी आर है, यह भी आर है, यह भी आर है, सब क्या है, रेडियस है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है कि वृत्त की परिधि का सूत्र क्या है। तो फार्मूला और सॉरी फिगर का कोई मतलब ही नहीं है, यह परिधि का सूत्र पूछा है, आप लोग जानते होंगे वृत्त का परिधि टू पाई are होता है। अगर ये क्षेत्रफल पूछ लेता तो पाई आर स्क्वायर होता है, यहाँ पे हमसे परिधि पूछा है तो परिधि टू पाई are होता है, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है स्नेहक का उद्देश्य क्या। अभी हमने बात किया कि स्नेहक हम यूज करते हैं फ्रिक्शन को कम करने के लिए, घर्षण को कम करने के लिए ना। किस लिए यूज करते हैं, घर्षण को, ताकि मशीनों में घर्षण कम हो, घर्षण कम होगा तो टूट फूट कम होगी, मशीन की लाइफ बढ़ेगी। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा कि भाई स्नेहक या लुब्रिकेंट जो कि हम मोबिल ऑयल या ग्रीस यूज करते हैं वो घर्षण को कम करने के लिए करते हैं। अगला है कौन सा प्राधिकरण दरों के अनुसूची को प्रकाशित करता है। देखिए शेड्यूल रेट की बात कर रहा है, शेड्यूल ऑफ रेट कौन करता है, तो सरकारी विभाग करता है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट। देखिए सरकारी विभाग का काम होता है किसी भी रेट को फिक्स करना। जैसे भाई कंपनी में जब हम लोग काम कर रहे हैं तो वहां पे जो वर्कर हैं उनको क्या मिनिमम रेट मिलना चाहिए, तो ये गवर्नमेंट ने फिक्स किया हुआ कि हम जो है आठ हजार से या नौ हजार से इससे नीचे हम किसी को इससे कम पैसे, इससे कम सैलरी नहीं दिया जा सकता, या फिर कि इनसे जो आठ घंटे से ज्यादा काम नहीं कराया जा सकता। यह सब कौन फिक्स करता है, गवर्नमेंट फिक्स करती है वर्करों के लिए कि भाई इनसे हम इससे ज्यादा इससे कम पैसे नहीं दे सकते आप, इससे ज्यादा काम नहीं करा सकते आप। यह सब कौन सुनिश्चित करता है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट करती है, सरकारी विभाग करता है। तो वही कह रहा है कि शेड्यूल ऑफ रेट कौन मतलब निश्चित करता है। तो जो शेड्यूल ऑफ रेट हो वैसे शेड्यूल ऑफ लेबर रेट आता है, जो आपके मजदूर हैं उनके रेट को कौन निश्चित करता है। तो यह सब किसका काम है, सरकारी विभाग का काम है। इससे एस्टिमेटर को भी मदद मिलती है। सरकारी विभाग जब हर एक चीज का रेट भाई फिक्स रखता है तो कि इसका इतना रेट होगा, इसका इतना रेट होगा, तो एस्टिमेटर को एस्टिमेट बताने में बनाने में आसानी होती है कि भाई किसका कितना रेट है उसे पता चल जाता है और उस हिसाब से वो अपना एस्टिमेट तैयार कर लेता है। अगला है घर्षण गुणांक को दर्शाने के लिए किस प्रतीक का प्रयोग करते हैं। देखिए म्यू बराबर, ठीक है, म्यू से दिखाते हैं, एफ is equal to होता है म्यू आर, ठीक है, आपका फ्रिक्शन फोर्स होता है और अभिलंब अभिलंब प्रतिक्रिया होती है, और यह होता है हमारा क्या, घर्षण गुणांक, इसी को कहते हैं क्या, घर्षण गुणांक।
किससे दिखाते हैं? म्यू से दिखाते हैं। ऑप्शन देखेंगे आप भी सही हो जाएगा म्यू। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है कि उस संरचना का नाम क्या है यदि स्टील को सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है। कि अगर स्टील को सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस पर गर्म करेंगे तो उस संरचना को क्या कहते हैं? फिटर वाले हो आप लोग, बिल्कुल अच्छे से जानते होंगे क्योंकि आपने हीट ट्रीटमेंट पढ़ा होगा फिटर में। तो देखिए हीट ट्रीटमेंट में क्या होता है कि जब किसी मेटल को गर्म किया जाता है तो जब वह सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस पहुंचता है तो वह उसका लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर कहलाता है, L C T, lower critical temperature. वहां लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर में क्या होता है कि लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर पे पहुंचने पर जो आयरन होता है उसमें कार्बन घुलना प्रारंभ करता है। मतलब वहीं से हमारा जब मेटल सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस पे पहुंचता है तो उसका लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर कहलाता है और वहीं से मेटल के आंतरिक संरचना में परिवर्तन आना शुरू होता है। आंतरिक संरचना में परिवर्तन आना शुरू का मतलब है कि वो ऑस्टेनाइट में बदलना आरंभ करता है। किसमें बदलना आरंभ करता है? ऑस्टेनाइट में। दो तीन बातें आई यहाँ पे, ध्यान दिया आपने। लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस होता है। जब हम मेटल को गर्म करते हैं, जब वो सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस पे पहुंचता है तो होता क्या है, जब वो उस पर पहुंचेगा तो उसमें जो कार्बन होगा आयरन में, वह आयरन में घुलना शुरू करेगा और इसका मतलब उसके आंतरिक संरचना में परिवर्तन आना शुरू हो गया। इसका मतलब वो ऑस्टेनाइट में बदलने लगा। जब वह अपर क्रिटिकल टेम्परेचर पे पहुंचेगा हमारा मेटल, तब वहां पे क्या होगा, कार्बन पूर्ण रूप से घुल चुका होगा। तब हम बोलते हैं कि उसमें हमारा जो मेटल है वो पूर्ण रूप से ऑस्टेनाइट में बदल गया। मतलब सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस पे वह ऑस्टेनाइट में बदलना प्रारंभ करता है और जब अपर क्रिटिकल टेम्परेचर पे पहुंचता है तो पूर्ण रूप से वह ऑस्टेनाइट में बदल चुका होता है। लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर मतलब सात सौ तेईस डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, ऑस्टेनाइट में बदलना शुरू करता है। संरचना क्या होती है, ऑस्टेनाइट में बदलती है। मार्टेंसाइट क्या होता है, जब अपर क्रिटिकल टेम्परेचर पे गर्म करने के बाद हम उसे तेजी से ठंडा करते हैं तो मेटल जो होता है हमारा एक नए पदार्थ में बदल जाता है जिसे मार्टेंसाइट कहते हैं, और मार्टेंसाइट एक कठोर पदार्थ होता है। चलिए आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला कह रहा है विकृति की इकाई क्या है। देखिए मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, कहाँ बताऊं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ। इस वाले क्वेश्चन को दोबारा से देख लीजिएगा, अच्छे से समझ में आ जाएगा इकाई क्या होती है। जो क्वेश्चन नंबर दो था, ठीक है, यहाँ पे मैंने बताया था इसका। क्वेश्चन नंबर दो दोबारा से देख लीजिए, मैं दोबारा इसको बताकर टाइम खराब नहीं करूंगा, ना ही आपका और ना ही अपना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, विकृति की इकाई नो यूनिट, स्ट्रेन का कोई मात्रक नहीं होता है, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, ये रहा हमारा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था जो कि एग्जाम में कई बार पूछा गया है। ठीक है, इन क्वेश्चनों को आप लोग जरूर देख के जाइए और वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट करके जरूर बताना। बाकी अपने दोस्तों में भी ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा जिससे वो भी इस चीज का फायदा उठा सके, उनके भी एग्जाम में अच्छे नंबर आ सके। ठीक है, कर भला तो हो भला, वो कहते हैं ना, तो सबकी भला। ऐसा नहीं कि हमने देख लिया तो यार बस मैं ही नंबर लाऊंगा दूसरे को ना, सबको बताइए, सबको पढ़ने दीजिए। ठीक है, बाकी हमेशा की तरह वही कहूंगा, फिर दोबारा बता देता हूँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। बाकी आगे के जो भी टॉपिक होंगे, क्वेश्चन होंगे, किसी और वीडियो में करेंगे। Thank you.